डिव ब्मॉनिंग बच्चों को हम अज आपको इस्टी फिर पढ़ाने जा रहे है नेक्स्ट क्लाउस jumped to निस खिमारी पेज्सद्ट की चलेगी जो कि आपको पिछली कच्चा में बताया गया थह वह की पिछली कच्छा में आपको एससेस्टी के बारे में बताया गया था जिसमें कि आपको कॉंटिनेंस में साथ कॉंटिनेंस बताया गये थे जिसमें एसिया पढ़ लिए हम लोग अफरीका पढ लिए हैं आज हम पढ़ेंगे North America North America पढ़ेंगे North America North America the third largest continents is located in Northern part North America भी सुका तीसरा सबसे बड़ा महादीप है महादीप है यह लोकेट मतलब यह जहाँ इस्थित है North part में यह इस्थित है नार्थन नार्थन पार्थ मतलब उत्तरिय दिशा में इसके बाद इसके खोज करता लिखा है क्रिश्टोफर कोलंबस डिस्कवर्ड इस नार्थ अमेरिका को जो खोज किया था उनका नाम है क्रिश्टोफर कोलंबस जीने इसका खोज गया डिस्कवर्ड मतलब खोज USA and Canada are both in North America North America North America के दो पड़ोसी देश भी हैं जो कि USA और Canada हैं साथ में आगे अगला प्सुन आए नेक्स टॉपिक हम पढ़ते हैं South America South America is the fourth largest continent in the world South America बिसुका चौथा महादीप माना जाता है कहते हैं या कहा जाता है या बिसुका जान दीजेगा बिसुका सबसे घना जंगल और सबसे लार्जेस्ट मतलब सबसे बड़ा जंगल यह कहां कहा है South America का यह Amazon नदी के किनारे है ध्यान दिजेगा Amazon नदी है जो Amazon नदी है आर होम टू ए लार्जेस्ट एंड डाइवर्स नंबर आफ लिविंग क्रेचर्ष यहां पर यहां पर बहुत अनेक तरह के बिभिन प्रकार के जिवजन तु अपना घर बना कर हो मतलब घर बना कर रहते हैं यह माल लिजे इनका सबसे अच्छा स्थान वही यह मानते हैं लंबे की बिभिन प्रकार के आप दे लिविंग क्रेचर्ष आप्टर दे नील नदी नील नदी आप्टर मतलब बाद में नील नदी के बाद दे एमजन रिभर इन साउथ अमेरिका साउथ अमेरिका का एमजन रिभर नील नदी के बाद बिश्व में सबसे लंबा माना जाता है बिश्व में सबसे लंबा नदी माना जाता है दूसरे अस्थान का सबसे लंबा नदी माना जाता है करा है आप्टर द नील नदी नील नदी के बाद द एमाजन रिवर इन द साउथ अमेरिका कराय कि South America में South America का Amazon River 20 का दूसरा सबसे लंबा लगदी माना जाता है किसकी बाद का है निल नदी तब इसका मतलब हो गया निल नदी 20 का सबसे पहला या सबसे लंबा नदी है